तो हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं हूं और को और आप देख रहे हो High-Tech Bro. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको सात फ़ोन्स के बारे में बताने वाला हूं जो स्टार्ट होगा चौदह हज़ार से बीस हज़ार तक, यानी कि मैं चौदह, पंद्रह, सोलह ऐसे हर एक प्राइस पॉइंट में मैं आपको एक फ़ोन बताने वाला हूँ जो कि उस प्राइस पॉइंट में बेस्ट है। तो वीडियो आगे पूरा एंजॉय कीजिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर हम लोग का चैनल पर आप लोग न्यू हो तो प्लीज़ हम लोग का चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल भी फ्री है, कोई भी पैसा नहीं लगता इसके लिए, तो प्लीज़ कर लेना और नोटिफिकेशंस को ऑल में सेट कर देना ताकि आप लोग से कोई भी वीडियो हम लोग की तरफ से मिस ना हो। और दोस्तों आगे अगर आप लोग को वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक करके ज़रूर जाना और कमेंट्स में ज़रूर बताना आप लोग को कौन सा फ़ोन सबसे ज़्यादा पसंद आया या हम लोग को और कौन सा फ़ोन इस लिस्ट में इंक्लूड करना था जो शायद हम लोग से छूट गया होगा। दोस्तों चौदह हज़ार प्राइस सेगमेंट में बात करें तो बहुत सारे फ़ोन्स आते हैं दोस्तों इस प्राइस पॉइंट में जो कि बहुत ही अच्छा फीचर्स के साथ आता है, लेकिन Poco M2 Pro सबसे ऊपर स्टैंड करता है क्योंकि इसमें आप लोगों को सेवन ट्वेंटी जी वाला प्रोसेसर मिलता है। आप लोग सोचो जो प्रोसेसर हम लोग को ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का स्मार्टफोन में भी अभी भी देखने को मिलता है, वही प्रोसेसर आप लोग को फोर्टीन थाउजेंड में मिल रहा है। आप लोग का परफॉर्मेंस इस फ़ोन का थ्रू बहुत ही मस्त होने वाला है। इसका कुछ की स्पेसिफिकेशंस के बारे में जान लेते हैं तो इसमें आप लोग को six point six seven inches का एल सी डी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। दोस्तों डिस्प्ले बहुत ही बड़ा है और बहुत ही मज़ा आने वाला है आप लोग को, स्पेशली मल्टीमीडिया सेक्शन में मूवीज़ वगैरह देखने में आप लोग को बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। दोस्तों इस फोन में आप लोग को ग्लास बैक भी देखने को मिल जाता है, तो प्रीमियम वाला फीलिंग आप लोग को इसमें मिल जाएगा। कैमरास के बारे में बात करते हैं दोस्तों, इसमें आप लोगों को क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है forty eight plus eight plus five plus two mega pixels का, और सामने में यानी कि फ्रंट कैमरा आप लोग को सिक्सटीन मेगा पिक्सल का देखने को मिल जाता है। और दोस्तों इसमें आप लोग को स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी का प्रोसेसर देखने को मिलता है, ये तो मैं पहले ही मेंशन कर चुका हूँ। और दोस्तों बैटरी के बारे में बात करते हैं, इसमें आप लोग को फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी मिलता है और इसके साथ साथ आप लोग को थर्टी थ्री वाट का फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। लेकिन फिर भी ये फ़ोन एक घंटा बीस पच्चीस मिनट चार्ज करने में ले लेता है, लेकिन बैटरी भी बहुत बड़ा है दोस्तों, ये फ़ोन बहुत ही ज़्यादा देर तक चलने वाला है। दोस्तों अभी आ जाते हैं हम लोग अपना दूसरा फ़ोन पे, यानी कि रुपीज़ फिफ्टीन थाउजेंड का फ़ोन में। अभी रुपीज़ फिफ्टीन थाउजेंड में भी आप लोग को बहुत सारा फ़ोन देखने को मिल जाएगा। Poco M2 Pro भी आप लोग को इसमें देखने को मिल जाएगा। जो चौदह हज़ार वाला वेरिएंट है उसमें आप लोग को six plus sixty four G वाला वेरिएंट देखने को मिलेगा, लेकिन पंद्रह हज़ार में वही आप लोग को six plus one twenty eight G वाला वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। लेकिन इस प्राइस पॉइंट में Realme 7 सबसे ज़्यादा ऊपर स्टैंड करता है। दोस्तों इसमें आप लोग को सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का I P S L C D display देखने को मिलता है, लेकिन इसका साथ साथ जो सबसे खास है इसमें आप लोग को नाइन्टी हर्ट्ज़ का फास्ट रिफ्रेश रेट का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोग को डेली टास्क या डेली परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा स्मूथ कर देने वाला है। दोस्तों ये बहुत ही काम वाला फीचर है, आप लोग को बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा इससे। और अगर आप लोग एक बार फास्ट रिफ्रेश रेट यूज़ कर लिए तो आप लोग को जो सिक्सटी हर्ट्ज़ वाला रिफ्रेश रेट होता है उससे थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा या थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा उसको यूज़ करने में। दोस्तों प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं, इसमें आप लोग को मीडिया टेक का Helio G ninety five processor देखने को मिल जाता है, जो कि सबसे ज़्यादा लेटेस्ट मीडिया टेक प्रोसेसर है। और कैमरा का बात करते हैं तो इसमें आप लोग को बेस्ट क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है इस प्राइस पॉइंट में। इसमें आप लोगों को sixty four plus eight plus two plus two mega pixel का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है और फ्रंट में आप लोग को सिक्सटीन मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसको बेस्ट मैंने क्यों बताया, क्योंकि इसमें आप लोग को सोनी का सेंसर देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छे फोटोज आप लोग क्लिक करके दे देता है।
फाइनली बैटरी के बारे में बात करते हैं, इसमें आप लोग को फाइव थाउजेंड एम एच का बड़ा बैटरी भी देखने को मिल जाता है और इसमें आप लोग को सुपर डार्ट चार्जिंग भी देखने को मिल जाता है, जो कि आपका फ़ोन को एक घंटा पाँच दस मिनट में फुल चार्ज कर देता है। और दोस्तों पंद्रह हज़ार का प्राइस पॉइंट में आप लोग को Realme 7 का six plus sixty four G वाला वेरिएंट अवेलेबल मिल जाएगा। अभी बढ़ते हैं हम लोग अपना थर्ड फ़ोन पे, यानी कि जो सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ है, इस प्राइस पॉइंट में जो सबसे बढ़िया फ़ोन आप लोग को मिलेगा वो है मोटोरोला का वन फ्यूजन प्लस। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हिट फ़ोन रहा है ये और मिड रेंज में मोटोरोला इसी से कम बैक किया है। बहुत ही ज़्यादा बिका है ये फ़ोन, बहुत ही ज़्यादा अच्छा रेटिंग भी है इस फ़ोन का। इसका कुछ स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करते हैं, इसमें आप लोग को सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का I P S L C D display देखने को मिल जाता है। और दोस्तों प्रोसेसर भी इसका बहुत ही बढ़िया मिलता है आप लोग को, स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी जी का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है इसमें आप लोग को। और कैमरास के बारे में बात करते हैं दोस्तों, इसमें आप लोग क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है sixty four plus eight plus five plus two mega pixels का। और फ्रंट में आप लोग को सिक्सटीन मेगा पिक्सल्स का पॉपअप सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। और बैटरी का बात करते हैं दोस्तों, इसमें आप लोग को फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिल जाता है और इसके साथ साथ आप लोग को टर्बो पावर चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोस्तों सिक्सटीन थाउजेंड का प्राइस पॉइंट में आप लोग को इस फ़ोन का six plus one twenty eight G वाला वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अभी बात करते हैं हम लोग अपना चौथा फ़ोन पे, यानी कि seventeen thousand price point. Seventeen thousand rupees में जो बेस्ट फ़ोन है वो है Poco x3। ये शायद अभी आप लोग को आउट ऑफ स्टॉक भी दिखाएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा रिसेंटली लॉन्च हुआ फ़ोन है और इसका सेल के लिए आप लोग को वेट करना पड़ेगा। लेकिन फ़ोन बहुत ही अच्छा है दोस्तों परफॉर्मेंस वाइज। ऐसा जो सबसे ख़राब बात है इस फ़ोन का, इसका वेट बहुत ही ज़्यादा है as compare to other phones और ये फ़ोन भी बहुत ज़्यादा मोटा है। इसके अलावा इस फ़ोन में कुछ भी कमी नहीं है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया फ़ोन है, परफॉर्मेंस में बहुत ही ज़्यादा ऊपर है। अगर आप लोग को थोड़ा बल्कि फ़ोन पसंद नहीं है तो आप लोग इस फ़ोन को स्किप कर सकते हो। इस प्राइस पॉइंट में आप लोग को और फ़ोन्स देखने को मिल जाएगा, आप लोग उसको भी चेक कर सकते हो। या इस प्राइस पॉइंट में आप लोग को Realme 7 का भी eight plus one twenty G वाला वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। Realme 7 भी बहुत ही अच्छा फ़ोन है इस प्राइस पॉइंट में। अगर आप लोग को एट जी बी रैम चाहिए तो आप लोग Realme 7 के लिए जा सकते हो, सेवनटीन थाउजेंड में वो बेस्ट फ़ोन होगा। अगर आप लोग को बल्कि फ़ोन से कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप लोग इस फ़ोन के लिए जा सकते हो क्योंकि ये परफॉर्मेंस में बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। इस प्राइस पॉइंट में दोस्तों आप लोग को six plus sixty four G वाला वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। इसलिए अगर स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करते हैं, इसमें आप लोग को six point six seven inches का I P S L C display देखने को मिलता है। और दोस्तों इसके साथ साथ आप लोग को बहुत ही ज़्यादा हाई वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है दोस्तों। सेवनटीन थाउजेंड में वन ट्वेंटी हर्ट्ज। दोस्तों Poco X2 में भी आप लोग को वन ट्वेंटी हर्ट्ज देखने को मिला था और Poco x3 में भी आप लोग को वन ट्वेंटी हर्ट्ज देखने को मिल जाएगा। और प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं दोस्तों, इसमें आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा नया स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि थोड़ा सा ऊपर है सेवन थर्टी जी से, थोड़ा सा इंप्रूवमेंट है। और कैमरास के बारे में बात करते हैं, इसमें आप लोग क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है sixty four plus thirteen plus two plus two mega pixels का। और फ्रंट में आप लोग को ट्वेंटी मेगा पिक्सल्स का सिंगल फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। बैटरी के बारे में बात करें दोस्तों, इसमें आप लोग सिक्स थाउजेंड एम एच का बड़ा बैटरी देखने को मिल जाता है और इसके साथ साथ इसमें आप लोग को फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को भी मिल जाता है। इस फोन के लिए आप लोग जा सकते हो, लेकिन आप लोग को अगर जल्दी है तो आप लोग इस प्राइस पॉइंट में दूसरा फ़ोन भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये अभी फिलहाल आउट ऑफ स्टॉक चल रहा है और सिर्फ सेल में ही आप लोग को अवेलेबल मिलेगा।
दोस्तों अभी फिफ्थ नंबर फ़ोन के बारे में बात करते हैं, यानी कि एटीन थाउजेंड प्राइस पॉइंट में। दोस्तों एटीन थाउजेंड प्राइस पॉइंट में हम लोग रखे हैं Poco X2 को। इसका स्टार्टिंग प्राइस है सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड दोस्तों। अगर आप लोग को सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर में फ़ोन खरीदना है तो आप लोग इस फ़ोन के लिए भी जा सकते हो। दोस्तों इस फ़ोन को लिस्ट में इंक्लूड करना ही था, तो हम लोग इसीलिए इस फ़ोन को एटीन थाउजेंड के प्राइस पॉइंट में रखे हैं। पूरा एटीन थाउजेंड भी नहीं लेता ये, सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में ये आपको six G B plus one twenty eight G वाला वेरिएंट दे देता है। और दोस्तों इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ये phone one of the best phone है अंडर ट्वेंटी थाउजेंड। और जितना भी फ़ोन आ जाए ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर, लेकिन ये फ़ोन फिर भी वन ऑफ द बेस्ट रहेगा ही अंडर ट्वेंटी थाउजेंड। दोस्तों इसका कुछ स्पेसिफिकेशंस के बारे में देख लेते हैं तो इसमें आप लोग six point six seven inches का I P S L C display देखने को मिल जाता है और इसका साथ साथ आप लोग इसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसमें आप लोग ग्लास बैक मिलता है जो कि Poco x3 में मिसिंग है। और दोस्तों परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं, इसमें आप लोग को स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी जी का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा है। और कैमरा के बारे में बात करते हैं, इसमें आप लोग को क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है जो कि है sixty four plus eight plus two plus two mega pixels का। और सामने में यानी कि फ्रंट में आप लोग को डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है जो कि ट्वेंटी प्लस टू मेगा पिक्सल्स का। और बैटरी के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें आप लोग को four thousand five hundred M H का बैटरी देखने को मिल जाता है और इसका साथ साथ आप लोग को इसमें ट्वेंटी सेवन वाट का फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा जो कि बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। दोस्तों इस प्राइस पर में यानी कि सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आप लोग को इसका six G B plus one twenty G B वाला वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अभी सिक्स नंबर पे जो फ़ोन हम लोग का लिस्ट में आता है यानी कि नाइनटीन थाउजेंड रुपीज़ का प्राइस पॉइंट में, वो है रियलमी की तरफ से Realme 6 pro। दोस्तों इसको भी इंक्लूड करना ही था क्योंकि ये फ़ोन भी वन ऑफ द बेस्ट था और अभी भी है। Realme 6 Pro twenty thousand rupees के अंदर में one of the best phone है अभी भी। नाइनटीन थाउजेंड रुपीज़ में दोस्तों आप लोग को इसका six G B plus one twenty eight G B वाला वेरिएंट देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं, इसमें आप लोग को सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस का I P S L C D display देखने को मिलता है और इसमें आप लोग को नाइन्टी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। और परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं तो इसमें आप लोग को स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जो कि हर एक गेम आप लोग को मोबाइल में सपोर्ट कर देता है। काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है दोस्तों। और कैमरास के बारे में बात करते हैं, इसमें आप लोग को sixty four plus eight plus twelve plus two mega pixels का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। और फ्रंट में आप लोग को डुअल फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है सिक्सटीन प्लस एट मेगा पिक्सल्स का। कैमरा के मामले में दोस्तों ये फ़ोन बहुत ही ज़्यादा ऊपर है। अगर आप लोग को कैमरा के लिए जाना है तो आप लोग इस फ़ोन को भी देख सकते हो। और दोस्तों बैटरी के बारे में बात करते हैं, इसमें आप लोग को four thousand three hundred M H का बैटरी देखने को मिल जाता है विद फास्ट चार्जिंग। और दोस्तों काफ़ी देर तक भी ये बैटरी चल जाता है। दोस्तों finally last but not the least, seventh number पे जो फ़ोन है हम लोग का लिस्ट में यानी कि ट्वेंटी थाउजेंड का प्राइस पॉइंट में, वो है Realme 7 Pro। दोस्तों अनडाउटेडली ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में बहुत ही ज़्यादा ऑलराउंड परफॉर्मेंस दे देता है आप लोग को, कमाल का स्पेसिफिकेशन लेकर आता है। इसमें आप लोगों को सिक्स पॉइंट फोर इंचेस का सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर इसका साथ आप लोग को नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता तो ये और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता, लेकिन इसमें एमोलेड डिस्प्ले दोस्तों तो आप लोग को बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है।
परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं, इसमें आप लोग को स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। ये भी एक कमी है, शायद सेवन थर्टी जी दे देता तो हम लोग और ज़्यादा खुश हो जाते हैं, लेकिन फिर भी बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है, हर एक गेम इसमें भी चल जाएगा। कैमरास के बारे में बात करते हैं दोस्तों, इसमें आप लोग sixty four plus eight plus two plus two mega pixel का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है और फ्रंट कैमरा आप लोग को बहुत ही अच्छा थर्टी टू मेगा पिक्सल का देखने को मिल जाता है। और बैटरी के बारे में बात करते हैं दोस्तों, इसमें आप लोग को four thousand five hundred M H का बैटरी देखने को मिल जाता है। और सबसे बढ़िया बात, इसमें आप लोग सिक्सटी फाइव वाट का सुपर डार्ट चार्जिंग देखने को मिल जाता है, जो कि आपका फ़ोन को थर्टी फाइव से फोर्टी मिनट्स में फुल चार्ज करके दे देता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों। ये भी रिसेंटली लॉन्च हुआ फ़ोन है और ये दोस्तों undoubtedly one of the best phone है। आप लोग अगर रियलमी का फ़ैन हो तो आप लोग इस सीरीज़ के साथ जा सकते हो। Realme 7 और Realme 7 pro दोनों ही अच्छा फ़ोन है दोस्तों। Realme 7 pro का जो स्टार्टिंग है वो ट्वेंटी थाउजेंड ही है और उसी में आप लोग को six plus one twenty G वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। दोस्तों जितना भी फ़ोन के बारे में बताया वो सबका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग खरीदना है तो आप वहाँ से जाकर आप लोग खरीद सकते हो। अगर वहाँ से जाकर आप लोग खरीदते हो तो हम लोग का चैनल को थोड़ा सा मदद मिल जाता है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक करके ज़रूर जाना और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्रिप्शन बिल्कुल भी फ्री है। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो में, मिलते हैं आप लोग से अगला वीडियो में। Till then bye bye.